तादरी में जो घटना हुई दुर्भाग्यपूर्ण और सभी ने कहा है यहां तक कि भारती जनता पार्टी के ग्रेय मंत्री ने और महेश शर्मा जी उन सभी ने कहा कि यह दुखत घटना है उसके कारण में मदवेद हो सकता है लेकिन दुखत घटना कहा है और दूसरी सभी राजनीतिक रंग देने के लिए जैसे कि भारती जनता पार्टी की हमेशा नीती रही है उसमें कॉमुनल रंग दे दिया जाए संगीत सौम वहां पहुंच गए मुझफर नगर से आप सब परिचित हैं जिस तरह से वहां पर हिंदू-मुसल्मान दंगा कराया संगीत स जाए जाए और वरतमान परदान मंत्री श्वी नरेंदर भोधी जी उनकी भावना यही है उनकी नीती यही है कि किसी ने किसी तरह से हिंदू-मिसल्मान कराया जाए और उसी से राजनिति इगलाव लिया जाए बिहार चुनाव से पहले सामपर्दाइक बारदातों में बढ़ोत्री हुई है पहले गोमान्स को लेकर के राची में दंगा कराया गया और अब दादरी उबल रहा है मैं उत्तरपरदेश सरकार को भी कहना चाहता हूं कि वो दादरी को मुझवफनगर बनने से रोके वरना समूचे उत्तरपरदेश में एक बार पुने मुझवफनगर सरी के हालात पैदा हों अधनी पर ठाची माद लाकट अड़ को भी उत्तरा के ख necesita करा गयादत wants बना गया थाझा बना मैंज़ आखने ठाची ऑगा मैंने सब्सक्रिस प्सरा गया सफे बंस्देशन से खेजब खरके RSS and all Sangh Parivar outfits are desperate or undertaking a sinister design in Uttar Pradesh to polarize the society, to communally divide the people and instigate communal hatred and strife all over the state and all over the country. And what is their answer? And look at the statements made by VHP activists or RSS activists. They are nothing but statements which go against the very constitution of India. BJP should take note all these things. That is where I demand that Prime Minister speaks out and he goes on talking to people, monkey bath. What happened to his monkey bath? Let him do monkey bath on the communal strife that is emerging in in this country for which BJP and Sangh Parivar outfits are more responsible.